आजकल कोई भी न्यू कार परचेज करना और उसका वेरिएंट चूज करना कोई बच्चों का खेल नहीं रह गया है, क्योंकि आप लोगों ने आजकल देखा होगा जो ऑटोमेकर्स हैं जब वो न्यू कार अपने लाइनअप के अंदर ऐड करते हैं तो मल्टीपल वेरिएंट्स वहां पर लॉन्च करते हैं। और अब तो मल्टीपल वेरिएंट्स के साथ में अलग-अलग transmission option, dual tone option, बहुत सारे ट्रिम्स साथ में आ जाते हैं। और अगर आपने देखा होगा न्यू नेक्सॉन तो उसके साथ तो हद ही हो गई है। टोटल 69 ट्रिम्स यहाँ पर उतारी गई हैं उसके लाइनअप के अंदर।
क्या बोला तूने?
तो बात आती है कि आपको कौन बताएगा कि कौन से वेरिएंट के अंदर आपको एग्जैक्टली क्या चीज मिल जाएगी। सो, दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं Tata Nexon Facelift के CREATIVE ट्रिम के बारे में। और ये ट्रिम मैंने इसलिए चूज किया क्योंकि ज़्यादातर लोग इसी ट्रिम को बाय करने के लिए सोच रहे हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग करेंगे महा कंपैरिजन ऑफ CREATIVE ट्रिम, और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि CREATIVE ट्रिम के अंदर जो तीन ट्रिम्स हैं, यानी कि CREATIVE, देन आती है आपकी CREATIVE प्लस, देन आती है CREATIVE प्लस एस, यानी कि इन तीनों ट्रिम्स के अंदर आपको एग्जैक्टली क्या कुछ मिल जाएगा इसके एक्सटीरियर में, इंटीरियर में, इंफोटेनमेंट कौन सा मिलेगा, सेफ्टी सिक्योरिटी के अंदर क्या क्या चीज़ें मिल जाएंगी, कंफर्ट कन्वीनियंस के अंदर क्या कुछ मिलेगा, और साथ ही कलर ऑप्शंस कौन कौन से मिलेंगे, ट्रांसमिशन ऑप्शन कौन कौन से हैं और प्राइसिंग क्या है, यानी कि फुल डिटेल मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं CREATIVE ट्रिम के बारे में। सो अगर आप लोग CREATIVE ट्रिम लेने के लिए सोच रहे हैं ना, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप लोगों को एक डिटेल्ड कंपैरिजन समझ आ पाए। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं इस कंपैरिजन को। ये CREATIVE वेरिएंट अगर आप ले-, लोग लेने के लिए सोच रहे हैं तो इनकी प्राइसिंग क्या है उसके बारे में बात कर लेते हैं फटाफट। सो, दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि आपको कौन-कौन से इंजन ऑप्शन और ट्रांसमिशन ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे विद द CREATIVE वेरिएंट। तो CREATIVE वेरिएंट के पास अगर आप लोग लेते हैं तो इस वेरिएंट के पास में सबसे ज़्यादा ऑप्शंस हैं, यानी कि CREATIVE वेरिएंट एक इकलौती ऐसी ट्रिम है जिसके अंदर बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शन आपको मिल जाएंगे इंजन एंड ट्रांसमिशन के साथ। तो यहाँ पर आप लोगों को अवेलेबल मिल जाता है इसका 1.2 लीटर का Revotron 6 speed manual transmission petrol के साथ में। देन आपको AMT भी मिलता है जो कि 6 स्पीड AMT है पेट्रोल में। उसके बाद आपको जो DCA ऑप्शन है वो भी आपको मिलेगा जिसके अंदर आपको पैडल शिफ्टर्स मिल जाते हैं, 7 स्पीड DCA। देन आपको डीजल ऑप्शन भी मिलेगा 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का और 6 स्पीड AMT का। तो यहाँ पर आपको in total 5 engine and transmission option के जो चॉइसेस है वो अवेलेबल मिल जाते हैं।
अब बात आती है इनके कलर ऑप्शंस की कि आपको CREATIVE वेरिएंट के अंदर कौन-कौन से कलर ऑप्शंस की चॉइसेस मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको इन टोटल 7 कलर ऑप्शंस की चॉइसेस है, जिसके अंदर आपको 4 मिलेंगे मोनोटोन और 3 मिलेंगे आपको डुअल टोन ऑप्शंस। एक चीज़ का ज़रूर याद रखें, जब आप CREATIVE वेरिएंट अगर आप ले रहे हैं और डुअल टोन ऑप्शन चूज करना चाह रहे हैं तो वहाँ पर आपको सिर्फ वाइट रूफ का जो ऑप्शन है वही सिर्फ मिलता है, जो ब्लैक रूफ का ऑप्शन है वो आपको FEARLESS के साथ में मिलता है। तो ये एक्सक्लूसिव है इन दोनों ही ट्रिम्स के लिए। अब यहाँ पर आपको, अ, जो, अ, कैलगरी वाइट है वो कलर यहाँ पर मिलेगा, देन आपको डेटोना ग्रे मिलेगा, फ्लेम रेड मिलेगा और CREATIVE ओशन जो कि एक्सक्लूसिव है फॉर CREATIVE वेरिएंट वो यहाँ पर मिलेगा। और अगर आप लोग डुअल टोन ऑप्शन लेने के लिए जा रहे हैं तो डेटोना ग्रे के साथ मिलेगा, फ्लेम रेड के साथ और CREATIVE ओशन, ये तीन ऑप्शन आपको डुअल टोन ऑप्शंस के साथ में मिल जाएंगे विद द CREATIVE ट्रिम। सो अब बात करते हैं कि एक्सटीरियर के अंदर आपको कौन-कौन से कॉमन फीचर्स मिल जाते हैं तीनों ही ट्रिम्स के अंदर। तो यहाँ पर आपको मैं एक-एक फीचर बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको high gloss black front grille offer की जाती है जो, जो कि तीनों ही ट्रिम्स के अंदर दी जा रही है। Then shark fin antenna, body coloured bumpers, contrast roof, body coloured door handles, black tape on, uh, A pillar, B pillar and sash area, then conventional front wiper blades, bifunctional ही आपको फुल एलईडी हेडलैम्प्स मिल रहे हैं, high mount stop LED lamp, integrated, uh, roof, uh, rails, then sequential LED DRLs, piano black ORVM finish, ORVM with turn indicator, end to end tail lamps with sequential feature और R16 inches के alloy wheels with decorative inserts. तो ये सारे फीचर्स आपको कॉमन मिल जाते हैं तीनों ही ट्रिम्स के अंदर, बट ऐसा नहीं है कि कुछ एक्स्ट्रा नहीं मिल रहा। अब बात करते हैं कौन-कौन से एक्सक्लूसिव फीचर है जो कि एक्सटीरियर के अंदर ऑफर किए जाते हैं और कौन सा वेरिएंट एक्स्ट्रा चीज ऑफर कर रहा है। सो एक्सक्लूसिव फीचर के अंदर जो CREATIVE प्लस एस ट्रिम है वहां पर आपको वॉइस कमांड वाली इलेक्ट्रिक सनरूफ ऑफर की जाती है, जो कि एक एक्स्ट्रा फीचर है जो कि आपको यहाँ पर इस ट्रिम के अंदर एक्स्ट्रा मिल जाता है। यानी कि अगर आप तीनों ही ट्रिम्स को साथ में रखकर देखते हैं तो सिर्फ जो CREATIVE प्लस एस ट्रिम है उसके एक्सटीरियर में आपको सिर्फ सनरूफ का फर्क मिलेगा, बाकी तीनों ही ट्रिम बाहर से एग्जैक्टली सेम है। अब बात करते हैं इसके इंटीरियर की कि कॉमन इंटीरियर फीचर्स क्या मिल जाते हैं तीनों ही ट्रिम्स के अंदर। सो, यहाँ पर आपको 2 स्पोक स्टीयरिंग व्हील ऑफर किया जाता है with illuminated logo, dual tone cockpit finish, front and rear collapsible grab handles, leather gear knob finish, chrome interior door handle finish, Persona based mid inserts, 7 inches के digital instrument cluster, Persona based full fabric seats, umbrella holder, magazine pockets front and rear doors के अंदर और सेंटर कंसोल स्टोरेज। तो ये सारे आपको कॉमन फीचर्स मिल जाते हैं इंटीरियर के अंदर तीनों ही ट्रिम्स के अंदर।
अब बात करते हैं एक्सक्लूसिव इंटीरियर फीचर्स की कि कौन सा वेरिएंट एक्स्ट्रा इंटीरियर के अंदर फीचर्स को ऑफर कर रहा है। सो, दोस्तों जो एक्सक्लूसिव फीचर है वो आपको creative plus and creative plus S trim के अंदर मिल जाता है, जो है रियर पार्सल ट्रे। जो पार्सल ट्रे है वो आपको दोनों ही ट्रिम्स के अंदर मिलेगी, CREATIVE वेरिएंट के अंदर नहीं मिलेगी। तो ये एक्सक्लूसिव फीचर है जो कि दोनों ही ट्रिम्स ऑफर कर रहे हैं। अब बात आती है दोस्तों common safety and security features की। यहां पर भी एक दो फीचर्स का फर्क है। स्टिल हम लोग सबसे पहले बात करेंगे कॉमन सेफ्टी फीचर्स आपको कौन-कौन से मिल जाते हैं तीनों ही ट्रिम्स के अंदर। यहां पर आपको सबसे पहले, अ, TPMS मिलता है तीनों ट्रिम्स में, ABS plus ABD, 6 airbags, 360 degree camera जिसके अंदर फ्रंट, अ, पार्किंग सेंसर्स भी मिलेंगे और मॉनिटरिंग सिस्टम भी मिलेगा, brake disc wiping, electronic brake prefill, electronic stability program and hill hold control, immobiliser, ISO size, then reverse park assist जिसके अंदर अल्ट्रासोनिक सेंसर्स मिल रहे हैं, रिवर्स पार्क असिस्ट के साथ में कैमरा और डायनेमिक जो गाइडवेज है वो भी मिलेगा, roll over mitigation and electronic traction control. तो ये सारे फीचर्स आपको कॉमन मिल जाते हैं under safety and security features. अब बात करते हैं एक्सक्लूसिव कौन-कौन से सेफ्टी फीचर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, बात करते हैं। सो, दोस्तों यहाँ पर सिर्फ एक ही फीचर का फर्क है जो है इसका अंदर का IRVM, यानी कि अगर आप CREATIVE वेरिएंट लेने के लिए सोच रहे हैं तो वहां पर आपको एंटी ग्लेयर IRVM मिलेगा। बट अगर आप लोग CREATIVE प्लस और CREATIVE प्लस एस लेने के लिए सोच रहे हैं तो यहां पर आपको ऑटो डिमिंग IRVM मिल जाएगा जो कि ऑटोमेटिकली काम करता है और रात के टाइम पर काफी ज्यादा हेल्प करता है। तो सिर्फ यही फर्क है। ऊपर के दोनों ट्रिम्स के अंदर आपको ऑटोमेटिक IRVM मिल जाएगा, ऑटो डिमिंग वाला, बट उससे नीचे आपको जो है एंटी ग्लेयर वाला मिल जाएगा। सो, दोस्तों अब बात आती है इसके इंफोटेनमेंट की, और इंफोटेनमेंट की अगर बात करें तो पहले कॉमन फीचर्स की बात करते हैं। यहाँ पर हमें 17.78 सेंटीमीटर की टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम ऑफर की जा रही है बाय हरमन। देन आपको, अ, जो एंड्रॉयड ऑटो है, एप्पल कारप्ले, वो तीनों ट्रिम्स के अंदर मिल जाएगा। FM, AM, Bluetooth, USB, image and video playback, microphone, 6 speaker including 2 tweeters और स्पीड डिपेंडेंट वॉल्यूम कंट्रोल। तो ये सारे फीचर्स आपको कॉमन मिल जाते हैं। बट अब बात आती है एक्सक्लूसिव फीचर की, तो यहां पर मैं आप लोगों को बता दूं जो एक्सक्लूसिव फीचर है ना वो आपको मिलेगा इसके CREATIVE प्लस और CREATIVE प्लस एस के अंदर, जिसके अंदर आपको, अ, जो एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले है वो विद वाईफाई फीचर के साथ में ऑफर किया जा रहा है। यानी कि CREATIVE वेरिएंट के अंदर एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले मिलेगा, बट ऊपर के दो वेरिएंट्स के अंदर आपको Android Auto Apple CarPlay with WiFi feature भी मिल जाएगा। सो है ना ये काफ़ी ज़्यादा कमाल का फीचर, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।
सो, दोस्तों अब बात आती है इसके कंफर्ट और कन्वीनियंस फीचर की, और बात करेंगे पहले कॉमन फीचर्स की। तो यहाँ पर हमें ऑल डोर पावर विंडोज मिल जाती हैं, height adjustable driver seat, adjustable tilt steering, FATC, then auto headlamps feature offer किया जा रहा है। उसके बाद पेप्स का जो फीचर है वो मिलेगा, then electric tailgate opening, follow me home headlamps, front adjustable headrest, cooled glove box, multi drive modes, rear AC vents, rear power outlet, rear wiper washer, phone, audio and voice steering mounted controls और यूएसबी पावर आउटलेट। तो ये सारे हमें कॉमन फीचर्स मिल जाते हैं। बट मैं आपको पर्सनली एक चीज़ बताऊं, इन तीनों ट्रिम्स के अंदर ना जो बेसिकली फ़र्क है ना वो कंफर्ट और कन्वीनियंस फीचर के अंदर ही है, जो कि एक्सक्लूसिव फीचर मैं आप लोगों को अभी बताने वाला हूँ कि इन तीनों के अंदर क्या-क्या फ़र्क है। ये तो थे कॉमन फीचर्स, अब बात करते हैं एक्सक्लूसिव फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले फीचर की अगर हम बात करें तो वो है CREATIVE वेरिएंट के अंदर आपको इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल ORVMs मिल जाते हैं, but creative plus and creative plus S के अंदर आपको ऑटो फोल्ड फीचर भी मिल जाता है। यानी कि जब आप कार को लॉक करेंगे और अनलॉक करेंगे तो लॉक करते ही ऑटोमेटिकली फोल्ड हो जाएंगे और अनलॉक करते ही ऑटोमेटिकली अनफोल्ड हो जाएंगे। तो ये फीचर आपको दोनों ही अपर ट्रिम्स के अंदर मिलता है, यानी CREATIVE प्लस और CREATIVE प्लस एस के अंदर। उसके बाद में जो लो ट्रिम है उसके अंदर आपको जो रिट्रैक्टेबल और फोल्ड वाला ऑप्शन है वो मिलेगा, बट की वाला फीचर नहीं मिलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर जो अदर फीचर है ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स आपको CREATIVE वेरिएंट के अंदर नहीं मिलेंगे, CREATIVE प्लस और CREATIVE प्लस एस के अंदर ऑफर किए जा रहे हैं। देन अलग फीचर आता है आपका क्रूज कंट्रोल। क्रूज कंट्रोल आपको CREATIVE के अंदर नहीं मिलेगा, CREATIVE प्लस और CREATIVE प्लस एस के अंदर, अ, जो क्रूज कंट्रोल है वो ऑफर किया जा रहा है। देन नेक्स्ट फीचर है इसका हाइट एडजस्टेबल सीट बेल्ट्स। जो सीट बेल्ट्स हैं वो आपको हाइट एडजस्टमेंट के साथ में CREATIVE प्लस एस के अंदर ऑफर की जा रही है, बट वो आपको जो नीचे वाले ट्रिम है CREATIVE और CREATIVE प्लस के अंदर नहीं मिलेगी। देन उसके बाद है rain sensing wiper, creative variant के अंदर नहीं मिलेगा, CREATIVE प्लस और CREATIVE प्लस एस के अंदर रेन सेंसिंग वाइपर्स भी मिल जाएंगे। तो ये थे वो एक्सक्लूसिव फीचर्स जो कि आपको एक्स्ट्रा मिल जाते हैं अलग-अलग ट्रिम्स के अंदर। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और ये था फुल कंपैरिजन ऑफ तीनों ही वेरिएंट्स CREATIVE, CREATIVE प्लस और CREATIVE प्लस एस। ये था एक महा कंपैरिजन जिसके अंदर मैंने तीनों ही वेरिएंट्स को कंपेयर करके एक ही वीडियो के अंदर बता दिया, ताकि आप लोगों के लिए ना ये जानना काफ़ी ज़्यादा ईज हो जाए कि एक ही वीडियो के अंदर आपको तीनों ट्रिम्स मिल गए हैं। यानी कि अगर आप CREATIVE ट्रिम लेने के लिए जा रहे हैं या सोच रहे हैं तो आपको एक ही वीडियो के अंदर मैंने कवर अप करके बता दिया। अब आप इससे खुद एनालाइज कर सकते हैं कि कौन सा वेरिएंट आप लोगों के लिए सही है और कौन सा फीचर आपको चाहिए थे और वो किस में एग्जैक्टली मिल जाएंगे और क्या प्राइस पॉइंट है, हर एक चीज़ डीपली बता दी है। और ये जो फी-, अ, मैंने आप लोग इन्फॉर्मेटिव वीडियो दिया ना, ये यूट्यूब के ऊपर आपको कहीं पर भी अवेलेबल नहीं मिलने वाली, क्योंकि ऐसे कंटेंट ना हम आप लोगों के लिए बनाते रहते हैं जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा नीडफुल होते हैं और इन्फॉर्मेटिव होते हैं। सो, दोस्तों इन रिटर्न मैं आप लोगों से एक ही चीज़ कहता हूँ कि वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए लाइक कीजिएगा, वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि ऐसे जो और कंटेंट है ना वो आने वाले हैं। सो दोस्तों फटाफट से सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।